स्वागत है दोस्तों आपके अपने channel chalk and duster academy में। तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए C-TET का मॉक टेस्ट। ये टेस्ट नंबर इलेवन है। जो भाई हमारे चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन दबा दें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आपके पास आ जाए। चलिए शुरू करते हैं आज का टेस्ट। पहला सवाल है, साबका किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो जिस तरीके से इंग्लिश में सफिक्स और प्रीफिक्स होते हैं, जब वर्ड के शुरू या आखिर में आकर उनके मायने तब्दील कर देते हैं, इसी तरीके से उर्दू में साबका और लाहका होता है, लेकिन बोला जाता है साबके और लाहके, ये जमा होती है। तो ये साबका जो अल्फाज है ये किस ज़बान का है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, अरबी, फ़ारसी, हिंदी, तुर्की। तो इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, यानी अरबी। दूसरा सवाल है, साबके किस लफ्ज़ में कहाँ आते हैं? साबके किसी लफ्ज़ में कहाँ आते हैं? तो साबके जो होते हैं वो आते हैं लफ्ज़ के शुरू में, यानी इसे हम प्रीफिक्स कहेंगे, जो पहले आ जाते हैं। जैसे ला, ला के मायने नहीं है, ला वारिस, इस तरीके से ला जवाब। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। अगला सवाल है, साबके लगाकर ज़्यादातर अल्फाज को क्या बनाया जाता है? यानी साबके लगने के बाद जो अल्फाज मायना देता है वो क्या बनता है? इसमें फ़ाइल, इसमें मफूल, इसमें सिफ्त, इसमें ज़मीर। तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, इसमें सिफ्त। अगला सवाल है, लाहका किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो लाहका बोला जाता है, ये वाहिद है, और लाहके बोला जाएगा, लिखा ज़्यादातर लाहके जा, लाहके जाता है, ये सफिक्स होता है जो बाद में आ जाता है। जैसे कि गो आता है, कलमा गो, लतीफ़ गो, गज़ल गो, कानून गो। गो का मतलब है गुफ्तगू करने वाला या कहने वाला। तो ये इसके भी, ये भी फारस, ये भी अर, ये भी अरबी ज़बान का है, यानी ऑप्शन इसका सी सही हो जाएगा। सवाल नंबर पाँच है, लाहके किसकी जमा होता है? तो लाहके जमा होता है लाहका की, यानी ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है, तो इसकी जमा जो बनेगी या वाहिद जो बनेगा वो भी अरबी ही वाला बनेगा, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा।
और सवाल नंबर छः है, लाहके किस ज, किस जगह लगता है? यानी लाहका शुरू में लगेगा या आखिर में लगेगा? तो लफ्ज़ के आखिर में लगते हैं ये। तो इसका ऑप्शन इसका ऑप्शन हो जाएगा बी। सवाल नंबर सात है, लाहका लगाकर उर्दू में अक्सर लफ्ज़ क्या बनते हैं? तो जो साबका लगाकर लफ्ज़ बनता है वही लाहका लगाकर बन जाता है, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा इसका। इसमें सिफ्त बन जाता है, क्वालिटी बताने वाला इसमें की। सवाल नंबर आठ है, बद चलन, बदकार, बदमिजाज, बदबू, यहाँ बद का इस्तेमाल किस तरह हुआ है? बद का मतलब बुरा, तो ये पहले आया है और पहले जो आता है वो साबका आता है, तो यानी बतौर साबका इस्तेमाल हुआ है, तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। सवाल नंबर नौ है, बेवजह, बेकसूर, बेसलीका, बेबुनियाद, बेगर्ज में क्या लफ्ज़ बतौर साबका है? तो साबका जो पहला है, बे का मतलब बुरा, सॉरी बे का मतलब है नहीं के, तो यानी इसका ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला सवाल है, सवाल नंबर दस, सरदार, सरगुजिश्त, सरेराह, सरपरस्त में कौन सा लफ्ज़ साबका है? साबका यानी शुरू में कौन सा आ रहा है? तो इसका तो आसान है, ऑप्शन नंबर सी सर। अगला सवाल है, सवाल नंबर ग्यारह, जहाँ आरा, अंजुमन आरा और मारका आरा, हंगाम आरा, हंगामा आरा में आरा कैसे आया है? तो ये बाद में आया है, तो बतौर लाहका आया है, यानी ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। सवाल नंबर बारह, मैं ख्वार, गम ख्वार, खूं ख्वार, शे, शेर ख्वार में कौन सा लफ्ज़ बा बतौर लाहका यानी सफिक्स का आया है? तो ख्वार, ख्वार आया है, ख्वार का मतलब होता है खाने वाला, ऑप्शन सी सही है इसका। सवाल नंबर तेरह, कलमदान, रोशनदान, आतिशदान में दान किस तरह आया है? तो दान बाद में आया है, यानी ये लाहके की जगह आया है, तो बतौर लाहका ऑप्शन ए हो जाएगा इसका। और दान का मतलब होता है घर।
ताजवर, सवाल नंबर चौदह, ताजवर, नामवर, ताकतवर में लाहका बताइए। तो लाहका यानी सफिक्स, सफिक्स है वर, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। सवाल नंबर पंद्रह, साबका और लाहका में कौन सी है आती है? तो इसमें हाय खफ़ी आती है, जो है आती है खफ़ी, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। तो दो सवाल और भी हैं जो पिछले एग्ज़ाम में आए आए हुए हैं। ज़ैल में कौन सा लफ्ज़ साबका के ज़मन में आता है? जानशीन, साबका और लाहका, यानी साबका मतलब जिसके शुरू में आता है, प्रीफिक्स, प्री मतलब पहले। तो ये चार लफ्ज़ है, जानशीन, कमज़र्फ, दगाबाज, इनमें से कोई नहीं। तो पहले का जो सही जवाब है वह ऑप्शन बी, कमज़र्फ। अगला सा, अगला सवाल है, बिलाशुबा में बिला क्या है? तो साबका है या लाहका, यानी पहला आया है, सफिक्स है, तो ये है साबका, दूसरे का ऑप्शन ए हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें और जैसे मुतालिक कोई भी क्वेश्चन या सवाल या कोई राय देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप जो है कमेंट कर सकते हैं। Thank you for the thank you for watching this video. Have a nice day.